कि परिजन है उनका आरोप है कि जो है आप ट्रेग्नेंट है मतलब गर्वती है तो वो कह रहा है कि इसी के बहाने वो घर पे आया था वो पांच शेजार रुपए ले लिए आपके पती है तो कब हुई आपकी साधी है हमाई साधी चार साल होगा तो आप कब से यहां रह रहे हैं यह पंदर दिन होगा है कब हुई थी आपकी लास्ट बात साजिस से कब हुई थी जो वहां उनके परिजन है उनका आरूप है कि जो है आप ट्रेग्नेंट है मतलब गर्वती हैं तो वो खह रहे हैं कि इसी के बहाने वो घर पे आया था वो पांच शेजार रुपए लिए लिए ऐसा कुछ नहीं है कुछ और कहना चाहेंगे पती ने आपके दो बच्चों की हत्या कर दी क्या कहना चाहेंगे प्रफार रिश्टार रहे हैं जी बताईए जी बताईए कुछ लगा आपको कई आपकी ऐसी बात हुई कि इस तरीके की कभी कोई आपको क्या लग रहा है क्यों हत्या करी उसे हैं अभी एक्स्क्लूजिव आपको एक और कड़ी से मिलाते हैं सना हमारे साथ हैं यह साजित की पत्नी है जिसके बारे में साजित ने कहा था कि वो उनकी इलाज के लिए उनकी प्रेगनेंसी के लिए 5000 रुपे लेने के लिए उनके घर पे जा रहा है वो पत्नी देखिए हमारे सामने बिलकुल मौजूद हैं बिलकुल फिट हैं किसी तरह की कोई बिमारी नहीं है कोई परेशानी नहीं है और इनी सना का नाम लेकर साजित जो है वो घर के अंदर गया था और इनी की जो प्रेगनेंसी है इनकी जो बिमारी है उनको लेकर 5000 रुपे के डिमांड की थी इनी से हम बात करते हैं सना कोई बिमारी आपको कोई परेशानी आपको कोई परेशानी नहीं यह भी पताया जा रहा है कि आप माह बनने वाली ऐसा है तो आखिर साजित क की आज के दिन दिन पिछले सब्ता क्या बोला था साजित के साथ घर पर थी है कभी उस दोरान इन दोनों बच्चों का जिकराया हूँ या परिवार का जिकराय है या संगीता ब्यूटीपालट का जिकराया है कभी भी कुछ ना कुछ ना पैसे को लेकर कोई तंगी वंग घर परिवाद ठीक चल रहा था है पैसे वो कमा रहा था साजिद बालो दुकान ही काम करते थे अपनी दुकान थी या किराय पर ता अप किराय पर और दोनों भाई काम करते थे साजिद जावेद या कोई और भी थ आपको कभी लगा कि आपके पती इस तरीके से किसी बच्चे को मार सकता है कि साजित का इंकाउंटर हो गया आपको लगता है कि सही हुआ जैसा उस नहीं किया अचया आप अपको निया पता कुछ अच्छा आप जब घर में रहती थी तो जावेद आता था जाता था उसका विभार कैसा था जावेद का जएस रहते तो वैस भाईए ऑफने दो जनी रहते हैं सला से कोई बात नहीं थी दुनों भाई में लडाई वाकर कुछ ना कभी कभी कुछ नहीं करते थे और काम क्या करते थे ये कुल मिलाकर यह बालनुक काम करते नाई वाला बस नाई का अब कोई काम नहीं करते थे और इनकी दोस्ती किन लोगों के साथ नहीं थी बात्चीत जो आप बता सके हमें नग कोई बात नहीं थी और कोई बात ने ही कितने फंद पहले आप के शादी हो थी चार साल ऑफ की शादी को हो गई है कोई ऐसे रिश्टेदार हैं बधायूं बदाईयू में आसपास में जो साजिद और जावेद के रिष्टदार हो जहां वो जा सकते हो कितने रिष्टदार हो कोई नहीं बदाईयू में उनके परिवार के और कौन लोग रहते हैं का रोते हैं बहुई रहते हैं और कोई नहीं रहता है जावेद के चाचा ताउ कोई यह चुछ रहता हैं जाविद की बुवा या कोई और नहीं कोई नहीं और कहीं जो ऐसा जगह जहाँ जाता हो या सकता हो या साजित जाता था त्यूंग आ जाते हैं कई और अपकपी आप से उची आवाज में बातचीद की वह गये बता रही है कि भाई वो तो जाता नहीं था बाचीद नहीं होती थी परिवार एक साथ रहता था शादी के चार साल हो गए थे फिर आखिर वो क्या वजह थी आखिर वो क्या कारण था कि साजिद ने इस तरीके से ये कदम उठाया ये बड़ा सवाल है और जावेद को ही इस ब है अपने घर पे 15 दिन से अपनी मां के घर पे हैं बिलकुल अच्छी है स्वस्त है एकदम खड़ी है और कह रही है कि इनको तो पता ही नहीं है कुछ तो आखिर वो क्या कारण था कि बार-बार साजिद जो है वो सणा को इस पूरे मामले में खसीट रहा था यानि कि ये तो बिलकुल साफ है कि जो बात अपनी पत्नी को लेकर साजिद कह रहा था वो टाइमस्टना भारत के कैमरे पे एक्सपोज हो चुकी है कि किसी भी तरीके से सना बिमार नहीं है नहीं सना मा बनने वाली है यानि कि जो भी बात साजिद कह रहा था जन बातों को लेकर वो घर पे और क्या-क्या जो आक्शन्स हैं वो बदाईयों पुलिस लेते हुए नजर आ रही है लेकिन अभी भी जावेद फरार है उनके पिता और उनके चाचा को पुलिस ने अपनी कस्टडी में रखा है लगातार सगन पूछता जारी है ताकि जावेद का जल जल पता चल सके और जो सच्चाई है उस पूरे मामले में उसको सामने लाया जा सकते हैं